Good morning students, welcome to our channel Maruti Mathematics. I am your teacher Jyan Bhatia. तो आज हम 27 और 28 मई के current affairs के क्वेश्चंस करने वाले हैं, ठीक है। तो ध्यान से पढ़िए इनको। चलिए शुरू करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन क्या है? रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के चेयरमैन मुकेश अंबानी के बेटे डैश को जियो पर एडिशनल डायरेक्टर नियुक्त किया गया है। जो रिलायंस इंडस्ट्री के चेयरमैन है मुकेश अंबानी, उनके कौन से बेटे हैं जिनको जियो का एडिशनल डायरेक्टर नियुक्त किया गया है? तो इसके ऑप्शंस हैं आकाश अंबानी, सुनील अंबानी, अनंत अंबानी या फिर अजय अंबानी। तो इसका आंसर क्या है? अनंत अंबानी। क्या कहते हैं? रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के चेयरमैन मुकेश अंबानी के बेटे 25 वर्षीय अनंत अंबानी को जियो पर एडिशनल डायरेक्टर नियुक्त किया गया है। उन्हें लॉकडाउन के घोषणा से होने से ठीक एक हफ्ते पहले जियो का एडिशनल डायरेक्टर नियुक्त किया गया है। जब लॉकडाउन हुआ था, लॉकडाउन के एक हफ्ते पहले ही उनको जियो का जो है एडिशनल डायरेक्टर नियुक्त किया गया था, ठीक है। तो ये था हमारा आंसर। जल्दी जल्दी क्वेश्चन करेंगे आज, क्योंकि हमारे दो दिन के क्वेश्चन कवर हो गए हैं। क्योंकि कल कल कुछ कारण से मैं वीडियो बना नहीं पाया, इसलिए आज 27 और 28 मई के current affairs इकट्ठे करेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय सेना की अधिकारी डैश को यूएन सैन्य gender advocate of the year के अवार्ड से सम्मानित करने की घोषणा की गई है। वो कौन है जिसको यूएन सैन्य gender advocate of the year award के अवार्ड से सम्मानित करने की घोषणा की गई है? तो इसके ऑप्शन है सुमन गावनी, सुमन वर्मा, सुमन त्यागी या फिर मनीषा कोरो कोराला। तो इसका आंसर क्या है? सुमन गावनी। क्या कहते हैं? संयुक्त राष्ट्र मिशन के तहत दक्षिण सूडान में तैनात रही भारतीय सेना की अधिकारी सुमन गावनी को हाल ही में यूएन सैन्य gender advocate of the year के अवार्ड से सम्मानित करने की जो है घोषणा की गई है। वे इस सम्मान से सम्मानित होने वाली पहली भारतीय है, ठीक है। एक तो आपको ये याद रखना है कि जो यूएन सैन्य जेंडर को अवार्ड ऑफ the year है वो किसको दिया गया है? वो सुमन गावनी को दिया गया है और वो भारत की पहली जो है महिला बन गई हैं, ठीक है। तो ये था इसका आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? maruti सुजुकी इंडिया भारत के किस राज्य में स्थित संयंत्र को दो महीने के लॉकडाउन के बाद दोबारा शुरू कर दिया है? तो इसके ऑप्शन है केरल, गुजरात, पंजाब या फिर महाराष्ट्र।
तो इसका आंसर क्या है? गुजरात। क्या कहते हैं? maruti सुजुकी इंडिया भारत के गुजरात राज्य में स्थित संयंत्र को दो महीने के लॉकडाउन के बाद दोबारा शुरू कर दिया है। कंपनी ने कहा है कि सुजुकी मोटर गुजरात में सख्ती से सभी सरकारी नियमों और दिशा निर्देशों को दिशा निर्देशों का जो है पालन करेगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, पहले मानव युक्त अंतरिक्ष गगनयान मिशन के लिए चुने गए कितने अंतरिक्ष यात्रियों ने रूस में दोबारा से प्रशिक्षण लेने लेना शुरू कर दिया है? वो जो अंतरिक्ष गगनयान मिशन के लिए कितने जो है यात्रियों को चुना गया जो रूस में दोबारा से प्रशिक्षण लेना शुरू कर रहे हैं? तो इसके ऑप्शन है दो यात्री, तीन यात्री, चार यात्री या फिर सात यात्री। तो इसका आंसर क्या है? चार यात्री। क्या कहते हैं? पहले मानव युक्त अंतरिक्ष गगनयान मिशन के लिए चुने गए चार अंतरिक्ष यात्रियों ने रूस में दोबारा से प्रशिक्षण लेना शुरू कर दिया है। यह प्रशिक्षण कोरोना वायरस की वजह से बंद कर दिया गया था। ठीक है, तो ये था इसका आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस हाई कोर्ट ने विशाखापट्टनम के एलजी पॉलीमर संयंत्र में गैस लीक की घटना के बाद एलजी पॉलीमर्स की इमारत को पूरी तरह से सीज करने का आदेश दिया है? तो इसके ऑप्शन है Kerala high court, Andhra Pradesh high court, Gujarat high court या फिर महाराष्ट्र हाई कोर्ट। तो इसका आंसर है आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट। क्या कहते हैं? आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट ने हाल ही में विशाखापट्टनम के एलजी पॉलीमर संयंत्र में गैस लीक की घटना के बाद एलजी पॉलीमर्स की इमारत को पूरी तरह से सीज करने का आदेश जो है दिया है। इस एलजी पॉलीमर संयंत्र में राज्य सरकार द्वारा नियुक्त समितियों के अलावा किसी को प्रवेश करने की जो है अनुमति नहीं होगी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन कोरोना मरीजों पर किस बीमारी की दवा हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन का प्रशिक्षण करने पर रोक लगा दी है? ठीक है, तो इसके ऑप्शन हैं टीबी, खांसी, डेंगू या फिर मलेरिया। तो इसका आंसर क्या है? मलेरिया। जो ये हाइड्रोक्सी जो दवा है ये बेसिकली ये मलेरिया के लिए यूज़ की जाती है। तो क्या कहते हैं, अमेरिका के विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि W H O World Health Organization ने हाल ही में कोरोना मरीजों पर मलेरिया की दवा हाइड्रोक्सी का प्रशिक्षण करने पर रोक लगा दी है। डब्ल्यू एच ओ ने दवाओं के ट्रायल में शामिल लोगों के डाटा का प्रशिक्षण करने वाले बोर्ड की समीक्षा के बाद एक्स एच सी क्यू का प्रशिक्षण अस्थायी रूप से बंद करने का फैसला जो है लिया है। ठीक है, तो ये था इसका आंसर।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, देश के किसानों और छोटे कारोबारियों की सुविधा के लिए किस बैंक ने मास्टर कार्ड के साथ साझेदारी की है? जो देश के किसान और छोटे कारोबारी हैं उनको जो सुविधा प्रदान के लिए किस बैंक ने जो है मास्टर बैंक मास्टर कार्ड के साथ साझेदारी की है? तो इसके ऑप्शन हैं Paytm payment bank, Airtel payments bank या फिर येस बैंक या फिर केनरा बैंक। तो इसका आंसर है एयरटेल पेमेंट्स बैंक लिमिटेड। इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में है। तो क्या कहते हैं, देश के किसानों और छोटे कारोबारियों की सुविधा के लिए एयरटेल पेमेंट्स बैंक लिमिटेड ने मास्टर्स कार्ड के साथ साझेदारी की है, जिसके तहत दोनों कंपनियां किसानों और एसएमई के लिए कस्टमाइज उत्पाद पेश करेंगी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र ने हाल ही में युवाओं के लिए टॉप टेन वैश्विक पहलों में भारत के किस राज्य की खुडोल पहल की सराहना की है? तो इसके ऑप्शन है पंजाब, महाराष्ट्र, गुजरात या फिर मणिपुर। तो इसका आंसर है मणिपुर। क्या कहते हैं, संयुक्त राष्ट्र ने हाल ही में युवाओं के लिए टॉप टेन वैश्विक पहलों में भारत के मणिपुर राज्य की खुडोल पहल की सराहना की है। खुडोल की शुरुआत इम्फाल आधारित एनजीओ ने की थी, जो कि एक जनता से प्राप्त धन पर आधारित एक पहल है। ठीक है, ये था इसका आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत का कौन सा राज्य हाल ही में खेल क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए खेलों को खेलों का उद्योग का दर्जा देने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? तो इसके ऑप्शन है मणिपुर, महाराष्ट्र, अरुणाचल प्रदेश या फिर मिजोरम। तो इसका आंसर है मिजोरम। क्या कहते हैं, भारत का मिजोरम राज्य हाल ही में खेल क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए खेलों को उद्योग का दर्जा देने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। हाल ही में राज्य के खेल और युवा मामले के विभाग के प्रस्ताव खेल को उद्योग का दर्जा देने को मंजूरी दे दी गई है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कोरोना वायरस के कारण लागू आपातकाल को किस देश ने टोक्यो और चार अन्य हिस्सों से समाप्त कर दिया है? तो इसके ऑप्शन हैं इराक, ईरान, जापान या फिर इंडोनेशिया। तो टोक्यो कहाँ पे? टोक्यो है जापान में। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए? इसका आंसर क्या है? जापान। क्या कहते हैं, जापान ने हाल ही में कोरोना वायरस के कारण लागू आपातकाल को टोक्यो और चार अन्य हिस्सों से समाप्त कर दिया है। ये चार अन्य जगह पड़ोसी प्रांतों कानगावा, चिबा, सैतामा तथा देश के उत्तरी भाग में स्थित होकाइदो है। जापान में अभी तक लगभग 16,600 लोग कोरोना वायरस से संक्रमित हुए हैं। ठीक है, तो ये था इसका आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय टेलीकॉम ने कितने करोड़ रुपए में एयरटेल में दो पॉइंट पचहत्तर फीसदी हिस्सेदारी संस्थागत निवेशकों निवेशकों को बेचने की घोषणा की है? तो इसका ऑप्शन हैं चौवंजा सौ तैंतीस करोड़ रुपये, चौंसठ सौ तैंतीस करोड़ रुपये, चौहत्तर सौ तैंतीस करोड़ रुपये या फिर चौरासी सौ तैंतीस करोड़ रुपये। तो इसका आंसर क्या है? चौरासी सौ तैंतीस करोड़ रुपए। क्या कहते हैं, भारतीय टेलीकॉम ने हाल ही में एयरटेल में दो दशमलव पचहत्तर फीसदी हिस्सेदारी संस्थागत निवेशकों को चौरासी सौ तैंतीस करोड़ रुपए में बेचने की जो है घोषणा की है। इस डील के साथ भारतीय टेलीकॉम पूरी तरह कर्ज मुक्त कंपनी बन जाएगी। भारतीय समूह और सिंगटेल के पास भारती एयरटेल में छप्पन दशमलव तेईस फीसदी हिस्सेदारी जो है है। ठीक है, तो ये था इसका आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कोरोना संकट के बीच कौन विश्व का तीसरा सबसे अमीर शख्स बन गया है? इस मतलब इस महामारी के चलते हुए कौन वो व्यक्ति है जो तीसरा विश्व का अमीर शख्स बन गया है? तो इसका ऑप्शन है Mukesh Ambani, Bill Gates, Mark Zuckerberg या फिर सत्य नडेला। इसका आंसर क्या है? मार्क जकरबर्ग, जो कि फेसबुक के फाउंडर हैं। तो इसका आंसर क्या कहते हैं, कोरोना संकट के बीच फेसबुक के संस्थापक मार्क जकरबर्ग विश्व के तीसरे सबसे अमीर शख्स बन गए हैं। वहीं दूसरी ओर अमेरिका के अरबपतियों की संपत्ति में पंद्रह फीसदी तक की बढ़ोतरी हुई है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, चार धाम की यात्रा को सुखद बनाने के लिए किस राज्य में बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन की टीम ने चंबा के नीचे 440 मीटर लंबी सुरंग बनाई है? तो इसके ऑप्शंस क्या हैं? अरुणाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर, उत्तराखंड या फिर राजस्थान। तो इसका आंसर क्या है? उत्तराखंड। क्या कहते हैं, चार धाम की यात्रा को सुखद बनाने के लिए उत्तराखंड में उत्तर और दक्षिण पोर्टल से जोड़कर बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन की टीम ने चंबा के नीचे 440 मीटर लंबी सुरंग बनाई है। इस सुरंग से चार धाम परियोजना को बढ़ावा मिलेगा। इस सुरंग का कार्य जल्द ही पूरा हो जाएगा। एक तो क्वेश्चन हमारा ये होगा कि ये सुरंग कहाँ पे बनाई गई है, तो ये बनाई गई उत्तराखंड के चम उत्तराखंड में। कहाँ उत्तराखंड के उत्तराखंड में कहाँ बनाई? उत्तराखंड के चंबा के नीचे जो है 440 मीटर जो है लंबी सुरंग बनाई जाएगी और इसका काम जो है जल्दी से पूरा हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत का कच्चा इस्पात उत्पादन वर्ष 2020 के किस महीने में पैंसठ प्रतिशत गिरकर इकतीस दशमलव तीन लाख टन आ गया है? तो इसके ऑप्शन हैं फरवरी, मार्च, अप्रैल या फिर मई। तो इसका आंसर क्या है? अप्रैल। क्या कहते हैं, विश्व इस्पात संघ के द्वारा जारी एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत का कच्चा इस्पात उत्पादन अप्रैल 2020 में पैंसठ प्रतिशत गिरकर इकतीस दशमलव तीन लाख टन आ गया है, जबकि मार्च 2020 में कच्चा इस्पात उत्पादन छियासी दशमलव पाँच टन रहा था। तो देखिए कितनी गिरावट आ चुकी है, इकतीस दशमलव तीन अब है और पहले कितना था, छियासी दशमलव पाँच। ठीक है, लगभग पैंसठ प्रतिशत की जो है इसमें गिरावट आई। तो ये था इसका आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, फेसबुक ने हाल ही में कौन सा नया वीडियो कॉलिंग ऐप लॉन्च किया है? जो फेसबुक है, फेसबुक ने ऐसा कौन सा वीडियो कॉलिंग ऐप हाल ही में जो है लॉन्च किया है? तो इसके ऑप्शन है कैचअप, मेकअप, टेकअप या फिर मायअप। तो इसका आंसर क्या है? कैचअप। कैचअप क्या है? एक वीडियो कॉलिंग ऐप है। इसके ज़रिए क्या आप एक समय में लोगों को क्या है वीडियो कॉल एक साथ लगा सकते हैं। तो क्या कहते हैं, फेसबुक ने हाल ही में नया video calling app Catchup launch किया है, जो कि बिना फेसबुक अकाउंट के काम करेगा और, और एक ऐप में एक साथ आठ यूज़र जो है वीडियो कॉलिंग कर पाएंगे। यह ऐप यह भी बता देगा कि यूज़र वीडियो कॉल के लिए उपलब्ध है या नहीं। ठीक है, तो ये था इसका आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, ओला इलेक्ट्रिक ने किस वर्ष तक भारतीय बाज़ार में अपना इलेक्ट्रिक स्कूटर लॉन्च करने की घोषणा की है? तो इसका ऑप्शन है 2021, 2022, 2023 या फिर 2025। तो इसका आंसर क्या है? 2021। क्या कहते हैं, cab service provided company Ola की ओला इलेक्ट्रिक ने वर्ष 2021 तक भारतीय बाज़ार में अपना इलेक्ट्रिक स्कूटर लॉन्च करने की जो है घोषणा की है। इसके लिए कंपनी ने एम्स्टर्डम बेस्ड इलेक्ट्रिक स्कूटर निर्माता कंपनी इटर्गो का अधिग्रहण किया है, जिसकी स्थापना वर्ष 2014 में हुई थी। तो एक क्वेश्चन हमारा और बन गया कि जो इलेक्ट्रिक स्कूटर निर्माता कंपनी है इटर्गो, इटर्गो इसका, इसकी स्थापना कब हुई थी? यह हुई थी 2014 में। ठीक है, तो आप इसको भी साथ में याद रख सकते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। अगला क्वेश्चन है, 28 मई को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो इसके ऑप्शन है स्वच्छता, स्वच्छता विश्व दिवस, स्वच्छता सोच दिवस, मासिक धर्म स्वच्छता दिवस, विश्व संविधान दिवस। तो इसका आंसर क्या है? मासिक धर्म स्वच्छता दिवस। क्या कहते हैं? 28 मई को विश्व भर में मासिक धर्म स्वच्छता दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य विश्व भर की महिलाओं और लड़कियों में मासिक धर्म के कारण सामना की जाने वाले चुनौतियों के बारे में जागरूकता जो है फैलाना, इसलिए जो है ये दिवस मनाया जाता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, डेब्यू वनडे में हैट्रिक विकेट किस देश की टीम के तेज गेंदबाज ध्यान मधुशंका को बोर्ड ने निलंबित कर दिया है? तो इसका ऑप्शन है Sri Lanka cricket team, Bangladesh cricket team, Nepal cricket team या फिर भूटान क्रिकेट टीम। का आंसर क्या है? श्रीलंका क्रिकेट टीम। क्या कहते हैं? डेब्यू वनडे में hat trick wicket Sri Lanka cricket team के तेज गेंदबाज शेहान मधुशंका को ड्रग्स रखने के आरोप में हिरासत में लिए जाने पर बोर्ड ने निलंबित कर दिया है। जो क्या है ये, ये जो प्लेयर हैं, गेंदबाज हैं, इनके पास क्या है, ड्रग्स रखने का आरोप लगाया गया है, तो इसलिए इनको है जो इस जो है क्रिकेट बोर्ड ने इनको निलंबित कर दिया है उस खेल से। क्या कहते हैं आगे, बोर्ड ने उन्हें क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से बैन करने का जो है फैसला किया है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, अमेरिका ने कोरोना वायरस से निपटने के लिए किस देश को हाल ही में 60 लाख डॉलर देने की जो है घोषणा की है? वो कौन सा देश है जिसको अमेरिका ने 60 लाख डॉलर की मदद देने की घोषणा की है? तो इसके ऑप्शंस हैं जापान, इंडोनेशिया, भारत या फिर पाकिस्तान। तो इसका आंसर क्या है? पाकिस्तान। तो क्या कहते हैं, अमेरिका ने कोरोना वायरस से निपटने के लिए पाकिस्तान को हाल ही में 60 लाख डॉलर की मदद देने की घोषणा की है। इस धनराशि से स्वास्थ्य कर्मियों को और प्रशिक्षण दिया जाएगा और अस्पतालों में कोरोना वायरस संक्रमण के गंभीर हालत वाले मरीजों की देखभाल की जाएगी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, हाल ही में किस देश ने अपने पहले मानव रहित ड्रोन हेलीकॉप्टर का प्रशिक्षण किया है? तो इसके ऑप्शन हैं भारत, अमेरिका, चीन या फिर जापान। तो इसका आंसर क्या है? चीन। क्या कहते हैं, हाल ही में चीन ने अपने पहले मानव रहित ड्रोन हेलीकॉप्टर ए आर पाँच सौ सी का प्रशिक्षण किया है, जिसे aviation industry corporation of China A V I C ने बनाया है। इस मानवरहित ड्रोन हेलीकॉप्टर का उपयोग भारत तिब्बत सीमा किया जा सकता है। ठीक है, तो ये था इसका आंसर। तो ये थे हमारे आ, आज और कल के सताईस और अट्ठाईस मई के current affairs के क्वेश्चंस। तो इन्हें अच्छे से पढ़िए, आने वाले एग्ज़ाम में बहुत से क्वेश्चन में से पूछे जाएंगे। ठीक है, तो इन्हें अच्छे से याद कीजिए। तो अगर video अच्छी लगी तो video को LIKE ज़रूर करिए और आगे अपने दोस्तों के साथ video को SHARE करिए। तो चलिए मिलते हैं हमारी अगली video के साथ। Thank you and thanks for watching.